तो एपिसोड 122 की शुरुआत एमरे और लायला से होती है, जहां लायला एमरे से कहती है, तुमने अपने डैड से बात क्यों नहीं की? तो एमरे कहता है, वो जब बीमार थे ना तब मैंने काफ़ी गलतियां की थी, इसलिए मेरी उन्हें फ़ोन लगाने की हिम्मत नहीं हो रही है लायला। तो लायला कहती है, ऐसा मत कहिए, आप उनके बेटे हैं और कोई भी बाप अपने बेटे से नाराज़ नहीं रह सकता। तो एमरे कहता है, तुम सही बोल रही हो। ऐसा कहकर एमरे लायला को किस कर लेता है। फिर लायला कहती है, प्लीज़ आप उन्हें फ़ोन लगा लो, जैसे ही आप उन्हें हमारी शादी के बारे में बताओगे ना वो बहुत ही खुश हो जाएंगे। तो एमरे कहता है, हाँ वो तो तुम्हें पसंद भी करते थे, हमेशा कहते थे कि मुझे ऐसे ही बहू चाहिए। तो लायला कहती है, देखा वो हमेशा से आपको इन्फ्लुएंस करते आए हैं, अब मैं चलती हूँ, आप उनसे बात कर लो। ऐसा कहकर लायला वहाँ से चली जाती है और एमरे हिम्मत जुटाकर अपने डैड को फ़ोन लगाता है। फिर सीन Sanem पर शिफ्ट होता है, जहाँ वो घर के बाहर जा ही रही होती है और इतने में ही उसे अयान का फ़ोन आता है जो कि उसके पीछे ही खड़ी होती है। तो Sanem कहती है, वही रुको, हम थ्री स्टेप गेम खेलते हैं। तो अयान कहती है, ठीक है Sanem. तो Sanem कहती है, मेरे पास एक गुड न्यूज़ है। तो अयान कहती है, मेरे पास भी एक न्यूज़ है। तो Sanem कहती है, हाँ तीन कदम लेकर मैं तुम्हारे पास आती हूँ और तुम भी मेरे पास आओ। फिर वो दोनों भी जैसे ही एक दूसरे के पास जाते हैं, Sanem कहती है, अमेरिका में मेरी बुक पब्लिश होने वाली है। तो ये सुनकर अयान खुश हो जाती है। फिर अयान कहती है, मैं भी भाई के पास जा रही हूँ Sanem. तो ये सुनकर Sanem खुश होने के बजाय नाराज़ हो जाती है और उसके पैरों के नीचे की ज़मीन खिसक जाती है और वो अयान से कहती है, लायला चली गई, उस्मान चला गया और अब तुम भी मुझे छोड़कर जा रही हो। तो अयान कहती है, मैं तुम्हें मिलने आती रहूँगी ना Sanem, रो मत प्लीज़। इतने में ही वहाँ मूजो आता है और रोते हुए कहता है, मैं भी जा रहा हूँ, मेरी शादी हो रही है। तो ये सुनकर Sanem और भी दुखी हो जाती है और वो तीनों गले लगकर रोते हैं। फिर सीन जान पर शिफ्ट होता है, जहाँ वो जॉगिंग करते करते अकरम को फ़ोन लगाकर पूछता है, क्या तुम ये पता लगा सकते हो क्या ये गीत एयरफॉल का अमेरिका मार्केट में बिजनेस है या नहीं बुक पब्लिशिंग का? तो अकरम कहता है, हाँ ठीक है, मैं पता लगाकर तुम्हें बताता हूँ। फिर जान फ़ोन रख देता है। फिर सीन Sanem पर शिफ्ट होता है, जहाँ लायला फ़ोन करके उसे बताती है, मिस्टर अजीज बीमार है। जान ने ये बात एमरे को अभी तक नहीं बताई थी। तो Sanem कहती है, ये तो मुझे भी नहीं पता था दीदी। ठीक है, मैं तुमसे बाद में बात करती हूँ। इतने में ही जान वहाँ Sanem को बीच के किनारे देख लेता है और दौड़कर उसके पास चला जाता है और कहता है, Sanem तुम रो रही हो क्या? तो Sanem कहती है, आप यहाँ? वैसे मैं रो रही हूँ क्योंकि अयान, उस्मान, लायला सब मुझे छोड़कर चले गए। मैं रो रही हूँ क्योंकि मैं अकेली हो गई हूँ। तो जान Sanem से कहता है, मैं तुम्हें कभी भी अकेला नहीं छोड़ूंगा Sanem, इसलिए प्लीज़ रोना बंद करो। ऐसा कहकर जान Sanem को गले लगा लेता है। फिर Sanem जान से कहती है, क्या आपके डैड बीमार है? आपने ये बात एमरे से छिपाई, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था, वो आपका छोटा भाई है। जान कहता है, हाँ मेरे डैड बीमार है, पर वो ही ये नहीं चाहते थे कि मैं ये बात किसी को भी बताऊँ, इसलिए मैंने छिपा कर रखी थी। तो Sanem कहती है, आप मुझे ये बता सकते थे जान, बताने से दुख हल्का होता है, इसलिए प्लीज़ आइंदा से कुछ छिपाना मत। ऐसा कहकर Sanem जान को गले लगा लेती है। फिर सीन अयान पर शिफ्ट होता है। वो किसी को बिना बताए निकल रही होती है, पर जेजे को पता चल जाता है तो वो भागकर बस स्टैंड पहुंच जाता है और अयान की बस को रुकाकर कहता है, अयान एक मिनट, क्या हम बात कर सकते हैं? तो अयान कहती है हाँ। फिर जेजे अयान से कहता है, प्लीज़ रुक जाओ ना अयान, अयान प्लीज़ मुझे छोड़कर मत जाओ। तो अयान कहती है, जेजे मैं खुद को समझने के लिए वहाँ पर जा रही हूँ, प्लीज़ मुझे मत रोको। तो जेजे कहता है, ओके, पर क्या तुम मुझसे शादी करोगी अब? तो अयान कहती है, जेजे तुम ही मेरे देसी बॉय हो, डेस्टिनी हो, अ, मैं तुम्हारे लिए वापस आऊंगी जेजे। तो जेजे कहता है, अयान इस चिट्ठी में मेरा होम टाउन का पता लिखा है, तुम वहाँ जाना तो तुम मुझे और भी अच्छे से समझ पाओगी। तो अयान कहती है, ठीक है जेजे। ऐसा कहकर अयान बस में चढ़ जाती है और जेजे बस के पीछे भागता है और फिर बस चली जाती है। फिर सीन एमरे और जान पर शिफ्ट होता है, जहां वो दोनों भी एक दूसरे की हालत को समझते हुए एक दूसरे से गले लगकर माफ़ी मांगते हैं। तो हुमा उनकी बात सुनने की कोशिश करती है कि ये माफ़ी क्यों मांग रहे हैं, पर इतने में ही लायला ज़ोर से चिल्ला देती है और कहती है, आज हमारी सेरेमनी है पर अभी तक ब्राइडल कॉस्ट्यूम रेडी नहीं है एमरे। तो एमरे कहता है, अरे हाँ मेरा भी टक्सीडो रेडी नहीं है, चलो हम लेने चलते हैं किसी अच्छी सी शॉप पर। तो हुमा कहती है, मैं भी आती हूँ। पर जान हुमा को रोक लेता है और लायला और एमरे के जाते ही कहता है, माँ ये चाबियाँ है आपके नए घर के लिए, आपको वहीं पर रहना चाहिए, वहाँ का सराउंडिंग बहुत ही ब्यूटीफुल है, आप वहाँ पर अच्छा फील करेंगी। मैं नहीं चाहता कि आप लायला और एमरे की लाइफ मिसरेबल करें, इसलिए प्लीज़ मेरी बात मानिए। ऐसा कहकर जान वहाँ से चला जाता है। फिर सीन लायला और एमरे पर शिफ्ट होता है, जहाँ लायला अपने लिए रेड ब्राइडल कॉस्ट्यूम सिलेक्ट करती है। तो मिल्की वे उसे वीडियो कॉल करके कहती है, ओ मेरी बच्ची ये क्या है, ये रेड ड्रेस खोलो, हमारी शादियों में कोई दुल्हन रेड कपड़े नहीं पहनती है, वाइट ड्रेस सिलेक्ट करो अपने लिए। तो लायला कहती है, ठीक है माँ।
ऐसा कहकर लायला मिल्की वे को ड्रेस पर ड्रेस पहनकर दिखाती है और फिर वो एक ड्रेस सिलेक्ट कर लेते हैं। फिर सीन Sanem पर शिफ्ट होता है। वो जान के घर जाकर उसे कहती है, मैं कुछ नहीं लिख पा रही हूँ, मेरे पास सिर्फ दो दिन है, मैं क्या करूँ आप ही बताइए मुझे। तो जान उसे घर में लेकर चला जाता है। फिर सीन जेजे पर शिफ्ट होता है, जहां वो जान के बिहेवियर को देखते हुए एक बीमारी का पता लगाता है और गुलिस और डेरन से कहता है, जान बीमार है, हमें उनके ऑपरेशन की तैयारियां करनी चाहिए। तो डेरन कहती है, तुम पगला गए हो क्या जेजे, क्या कुछ भी, आज सेरेमनी है, हमें उस पर फोकस करना चाहिए। इतने में ही यिगित वहां आकर डेरन से पूछता है, Sanem कहाँ है? तो डेरन कहती है, वो जान के साथ है, वैसे हम वहाँ जा रहे हैं, क्या तुम हमारे साथ चलना पसंद करोगे? तो ये गीत हाँ कह देता है। फिर सीन जान और Sanem पर शिफ्ट होता है, जहाँ जान बार बार Sanem की ओर देखता है। इतने में ही हुमा उन्हें छिप छिप कर देखती है, तो Sanem कॉन्सेंट्रेट ही नहीं कर पाती है। फिर वो जान से कहती है, आ जान आप यूं मेरी तरफ मत देखे ना, मुझे नहीं जम रहा है लिखना। ऐसा कहकर Sanem खुद जान को घूरने लगती है। फिर Sanem सोचती है कि ऐसा कैसे चलेगा, इसलिए वो कहीं और जाकर लिखने की कोशिश करती है। फिर वो जा ही रही होती है कि उसका पैर अटक जाता है और वो गिरने ही वाली होती है कि जान उसे बचा लेता है। फिर वो एक दूसरे को किसी करने वाले होते हैं कि हुमा वहाँ से चली जाती है। इतने में ही डेरन, जेजे, इगित वहाँ पर आ जाते हैं। तो इगित को देखकर जान का मूड खराब हो जाता है, इसलिए Sanem दूसरी जगह पर लिखने चली जाती है। पर इगित Sanem को घूर रहा होता है, तो जान इस बात को नोटिस करता है। फिर जान के जाते ही इगित Sanem के बाजू में जाकर बैठ जाता है और उसे कहता है, Sanem ये बुक तुम्हारे लिए है, आज प्रेजेंटिंग बुक डे है ना, इसलिए मैं ये तुम्हारे लिए लाया हूँ। तो बुक को देखकर Sanem बहुत ही खुश हो जाती है और ये सब हुमा दूर से नोटिस करती है। तो ये गीत कहता है, तुम आज रहने दो ना, आज तुम्हारी बहन की सेरेमनी है। इतने में ही वहाँ जान आ जाता है। तो ये गीत डेरन के बुलाने पर वहाँ से चला जाता है। फिर Sanem जान को एक बुक गिफ्ट करती है और कहती है, मैं मिस हुमा के लिए भी एक बुक लाई हूँ, उम्मीद करती हूँ कि उन्हें पसंद आए, क्योंकि आज बुक प्रेजेंटिंग डे है ना। फिर सीन हुमा और यिगित पर शिफ्ट होता है, जहाँ हुमा यिगित से कहती है, तुम क्या Sanem और जान की लव स्टोरी की बुक पब्लिश करने वाले हो क्या? मुझे तो नहीं लगता कि तुम किसी काम के हो। ऐसा कहकर हुमा वहाँ से चली जाती है और यिगित को आग लग जाती है। फिर सीन Sanem की फैमिली पर शिफ्ट होता है। वो म्यूजिक लगाकर बेली हिला हिलाकर नाचते हैं। फिर सीन Sanem पर शिफ्ट होता है। वो जान से कहती है, आप प्लीज़ मेरी ड्रेस की जिप लगा दीजिए ना। तो जान जिप नखरे करते हुए लगाता है और Sanem शर्मा कर वहाँ से भाग जाती है। फिर सीन जेजे और Sanem पर शिफ्ट होता है, जहाँ जेजे Sanem से कहता है, वो हुमा चाहती है कि मैं उसे सब कुछ बता दूँ, अब तुम ही बताओ मैं क्या करूँ। तो इतने में ही ईगित और डेरन के साथ वहाँ पर हुमा आ जाती है। तो हुमा को देखकर जेजे को दौरा पड़ जाता है। फिर वो दौरा ठीक भी हो जाता है और सब वहाँ से चले जाते हैं। फिर Sanem को टॉयलेट लग जाती है तो वो वहाँ से चली जाती है टॉयलेट करने। तो उसके जाते ही जान उसकी बुक को खोलकर देखता है जो कि ईगित ने उसे दी होती है। तो उसमें फ्रंट पेज पर ईगित का एक नोट होता है जिसमें लिखा होता है, Sanem कैसे हम एक एक्सीडेंट के दौरान मिले, हम बिल्कुल अजनबी थे लेकिन अब हम अच्छे दोस्त बन चुके हैं। मैं तुम्हें हमेशा अपने साथ रखना चाहता हूँ, अपने नज़रों के सामने। मैं चाहता हूँ कि मैं तुम्हें कभी भी ना खोऊं। ऐसा लिखा होता है। तो जान का ये सब पढ़कर खून खवल जाता है। फिर Sanem वहाँ आ जाती है तो वो दोनों भी चले जाते हैं। फिर सीन वेडिंग में शिफ्ट होता है, जहाँ मोहल्ले वाली पार्टियों में आती है और कहती है, हम तो हमारे ही गाने बजाएंगे। तो हुमा कहती है, बाप रे ये मोहल्ले वाली औरतें कितनी चीप होती है। तो ये सुनकर Sanem वहाँ से जेजे के पास चली जाती है अपना मूड फ्रेश करने के लिए। तो जेजे कहता है, मेरा तो हाथ ही हिलना बंद नहीं हो रहा है Sanem, मैं अब क्या करूँ? ठीक है मैं काम करता हूँ, मैं यहाँ से चला जाता हूँ। तो Sanem कहती है, ठीक है एक काम करो तुम उसे बांध लो। इतने में ही Sanem की नज़र ईगित से मिलती है और फिर जान की भी। तो Sanem जान के पास भागकर आ जाती है और कहती है, चलो ना हम साथ में डांस करते हैं। फिर सीन एमरे और लायला पर शिफ्ट होता है, जहां लायला अंदर जाने से पहले नर्वस हो जाती है। तो एमरे लायला को समझाता है और रिलैक्स फील करवाता है, ये कहकर कि तुम्हारे आगे मैं कुछ भी नहीं हूँ लायला, मैं बहुत ही खुशनसीब हूँ कि तुम मेरी ज़िंदगी में आई। तो अब आगे क्या होगा? क्या पार्टी में कोई हंगामा खड़ा होने वाला है? आगे क्या होगा जाने के लिए बने रहिए मेरे चैनल deewane hai hum पर। जल्द मुलाकात होगी अगले एपिसोड में।
लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, अच्छे लगे हम तो, मानो इतनी सी बात, दीवाने हो तुम तो। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, अच्छे लगे हम तो, मानो इतनी सी बात, दीवाने हो तुम तो। अलविदा दीवानों, जल्द मुलाकात होगी अगले एपिसोड में।